इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं HP ADHESIVES के बारे में, जिसने कि अपनी क्वार्टर टू के नंबर्स जस्ट अभी पब्लिश कर दिए। तो सारे फिगर लैक्स में इन करोड़ से बात करेंगे। क्वार्टर टू की अर्निंग्स वन की है, देन सितंबर 2022 की अर्निंग्स थर्ड रो में, जो पिछले साल की कंपनी की क्वार्टर टू की अर्निंग्स है। तो चलिए बात करते हैं ईयरली इनकम की। तो ईयरली इनकम कंपनी की 59 करोड़ से 63 करोड़ पे आ गई और क्वार्टरली 60 करोड़ से 63 करोड़ पे। तो Q on Q basis plus Y on Y basis इस बार जो कंपनी की इनकम है वो हमें बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। बात करें कंपनी की टोटल एक्सपेंसेस की, जो कि होते हैं कंपनी के खर्चे, तो ईयरली एक्सपेंसेस 55 करोड़ से 56 पे आ गए और क्वार्टरली 54 से बढ़ के 56 करोड़ पे। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी तो कंपनी के खर्चे भी क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं कि कंपनी को प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। बट अगर आप देखेंगे तो एक्सेप्शनल आइटम में 22 लाख का एक फंड है जो कि यहाँ पे एडजस्ट किया गया, जिसकी एडिशन करी गई है। देन टैक्स की एडजस्टमेंट हुई, एक्सेप्शनल आइटम की एडजस्टमेंट हुई, फिर आया हमारा प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड. तो ईयरली प्रॉफिट्स कंपनी के 2 करोड़ के अप्रॉक्स से सितंबर 22 में वो इस बार 5 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 4 करोड़ से बढ़ के 5 करोड़ पे। तो इस बार के जो नंबर्स हैं HP ADHESIVES के काफ़ी अच्छे में देखने को मिल रहे हैं। कंपनी के प्रॉफिट क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा कंपनी के अर्निंग पर शेयर यानी कि ईपीएस में प्रॉफिट बढ़े तो ईपीएस भी two point zero point two seven से पॉइंट फाइव सेवन पे आ गया और क्वार्टरली पॉइंट फोर नाइन से पॉइंट फाइव सेवन पे। तो जिस तरीके से प्रॉफिट बढ़े सेम कंपनी के ईपीएस में भी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही। तो ओवरऑल दोस्तों ये थे HP के नंबर्स। तो आपके पास इस कंपनी के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।